हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Defence tutor में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Coast Guard Navik GD, DB और यांत्रिक के रिगार्डिंग साइंस के प्रैक्टिस सेट नंबर 12 को। इससे पहले हमने आपके लिए 11 और भी प्रैक्टिस सेट्स को दिया है, तो जिन लोगों ने उन प्रैक्टिस सेट्स को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट से जाकर आप सभी प्रैक्टिस सेट्स को देख सकते हैं। आपको बता दें कि इन सभी वीडियोस के पीडीएफ के रिगार्डिंग, प्रीवियस बैचेस के पीडीएफ के रिगार्डिंग और साथ ही साथ आपके प्रैक्टिस सेट्स के पीडीएफ के रिगार्डिंग हमने आपके लिए 89 रुपीज़ का बैचेज प्लान किया है। तो जिन लोगों ने उन बैचेस को अभी तक नहीं लिया है तो आप जाकर जरूर लें, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। आपको बता दें कि इस बैचेस को कैसे लेना है, तो आप इस बैचेस को लेने के लिए आप सिंपली चैनल पे जाइए। चैनल के स्टार्टिंग में ही जैसे आप इस चैनल पे क्लिक करेंगे, जिस चैनल पे आप अभी आप वीडियोस देख रहे हैं, जैसे ये आपको जो लोगो दिख रहा है, आप ऐसे ही लोगो पे नीचे आपको दिखा गया होगा उस पर क्लिक करेंगे तो आप सीधे चैनल पे चले जाएंगे। और चैनल के जैसे ही जाएंगे तो आपको स्टार्टिंग में ही एक वीडियोस दिख जाएगा, आप उस वीडियोस पर क्लिक करके इस बैचेस के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अपने इस वीडियो लेक्चर्स की ओर, बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 1 की ओर। पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा जा रहा है कि egg sink in soft water but floats in concentrated solution of salt because, यानी एक अंडा जो होता है वो शीतल जल में डूब जाता है लेकिन नमक वाले सांद्र विलयन में तैरता है, ऐसा क्यों होता है? तो देखिए, आपको इस क्वेश्चन के सॉल्यूशंस देने से पहले आपको बता दें कि कंसंट्रेटेड सॉल्यूशंस होता क्या है। तो देखिएगा, आपने पढ़ा होगा कि दो प्रकार के सॉल्यूशंस को आपने पढ़ा होगा, जैसे एक डाइल्यूट सॉल्यूशन और एक कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन। डाइल्यूट सॉल्यूशन में क्या होता है कि जिसमें हमारा सॉल्वेंट का मात्रा ज़्यादा होता है, यानी कहने का मतलब पानी का मात्रा ज़्यादा होता है। और कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन क्या होता है जिसमें कि हमारा सॉल्यूट का मात्रा ज़्यादा होता है। जैसे कि यहाँ पे अगर कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन ऑफ सॉल्ट लिखा जा रहा है, इसका मतलब सॉल्ट की मात्रा उसमें बहुत ज़्यादा होगी, सॉल्ट की मात्रा उसमें बहुत ज़्यादा होगी। ठीक है, यानी कंसंट्रेटेड होगी, यानी उसका कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा। ठीक है, तो इसी अकॉर्डिंग क्वेश्चन में हमारा है कि अगर हम बात करें अंडा के, तो अंडा जो होता है वो सॉफ्ट वाटर में सिंक हो जाता है, यानी डूब जाता है, लेकिन वो कंसंट्रेटेड सॉल्ट सॉल्यूशन में तैरता है। ऐसा क्यों होता है? तो देखिए, ऐसा इसलिए होता है कि कंसंट्रेटेड सॉल्ट सॉल्यूशन का जो डेंसिटी होता है, कंसंट्रेटेड सॉल्ट सॉल्यूशन का जो घनत्व होता है वो क्या होता है, ज़्यादा होता है डेंसिटी ऑफ एग्स के, यानी घनत्व अंडा के घनत्व से। कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन ऑफ सॉल्ट का जो घनत्व होता है वो ज़्यादा होता है किसके, घनत्व ऑफ एग के, यानी अंडा के घनत्व से। इस कारण से क्या होता है हमारा वो डूबता नहीं है अंडा, अंडा फ्लोट करने लगता है। अब स्वाभाविक सी बात है कि जिस लिक्विड में अगर हम किसी चीज़ को डाल रहे हैं उसका डेंसिटी ज़्यादा होगा और हमारे सब्सटेंस जो है उसका डेंसिटी कम होगा, तो स्वाभाविक बात है वो उसके ऊपर ही तैरेगा, तो इस कारण से वो नहीं डूबता है। तो इसका आंसर क्या होता है, the density of salt solutions exceed the density of egg, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा होता है, option number 3 is the right answer, यानी नमक का घोल का घनत्व अंडे की घनत्व से अधिक होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम बात करेंगे आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट बातों को बताने वाले हैं। जैसे कि आपको बता दें कि जो भी स्टूडेंट अभी तक प्रैक्टिस सेट्स को नहीं लिए हैं तो प्रैक्टिस सेट्स आप जाकर ले सकते हैं। परीक्षा ऐप के रिगार्डिंग आपको प्रैक्टिस सेट्स परीक्षा ऐप ने लॉन्च किया है, जिसमें कि आपका डिफेंस पैकेज है, यानी ऑल एग्जाम वन पास आपका जो प्रैक्टिस सेट्स है जो कि आपकी 3 मंथ वैलिडिटी के रिगार्डिंग है, उसका रुपीज़ 599 है। लेकिन यदि आप TUTOR50 का कोड डालते हैं, यानी TUTOR50 का कोड डालते हैं, TUTOR50 लिखते हैं कैपिटल लेटर में वहाँ पे, तो आपको कितना होगा, 50% का डिस्काउंट होगा। कितना, 50% का आपको डिस्काउंट मिलेगा। और ये आपका 50% डिस्काउंट होने के बाद सिर्फ आपका रुपीज़ 299 का हो जाएगा। ठीक है, सिर्फ 299 का रुपया आपका हो जाएगा, यानी 50% आपको ऑफ मिलेगा। आपको बता दें कि इस प्रैक्टिस सेट्स का लेने का फ़ायदा क्या होगा आपको कि यहाँ पे हमारे जितने भी कोस्ट गार्ड के स्टूडेंट हैं उनको ये वन पास वाला ही प्रैक्टिस सेट्स लेना है, क्योंकि इसमें आपको air force, navy, coast guard और एनडीए इन चारों एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग आपको सभी प्रैक्टिस सेट्स के एक एक क्वेश्चंस को बनाना है, ताकि आपका नंबर ऑफ क्वेश्चंस प्रैक्टिस होने के साथ साथ क्वालिटी ऑफ क्वेश्चंस या फिर कह सकते हैं कि अच्छे अच्छे क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस हो पाए। यानी कह सकते हैं कि आपका जो क्वेश्चंस का लेवल होता है वो कम लेवल से लेकर अच्छे लेवल तक के क्वेश्चंस आपके प्रैक्टिस हो पाए। और आपको याद रखना है कि जब भी प्रैक्टिस सेट लेना है तो जल्दी ही लेना है, क्योंकि अगर आप अभी प्रैक्टिस सेट्स को लेते हैं तो आपके पास 3 मंथ वैलिडिटी यानी आपके मार्च तक चला जाता है, और आपके मार्च में जब एग्जामिनेशन होंगे तो उससे पहले आप सारे प्रैक्टिस सेट्स को अगर आप बना लिए रहेंगे तो डेफिनेट तौर पर हम आपको बताते हैं कि ये आपको ज़रूर से ज़रूर हेल्प करेगा। ठीक है, क्योंकि अगर आप इतने सारे क्वेश्चंस को बनाएंगे तो आपके लगभग कंसेप्ट क्या होंगे आपके क्लियर होते चले जाएंगे। ठीक है, तो ये आपको वहाँ पे हेल्प करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिख रहा है ये, सॉरी थोड़ी देर वेट कीजिए। ठीक है, तो हम बात करते हैं कि मार्च तक आपके क्या होंगे, आप सारे प्रैक्टिस सेट्स को आप बना पाइएगा और यही आपके पास अच्छा समय है ताकि आप प्रैक्टिस सेट्स को ले पाए। ठीक है, तो जाइए इस प्रैक्टिस सेट्स को लीजिए और कोड डालिए वहाँ पे TUTOR50। इसके लिंक आपको इस परीक्षा ऐप के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए गए हैं। ठीक है, तो जाकर आप वहाँ से ऐप को डाउनलोड कीजिए और इस प्रैक्टिस सेट्स को लीजिए। ठीक है, चलिए आपको बता दें कि GD DB section के रिगार्डिंग अब यह प्रैक्टिस सेट्स है, लेकिन आपको यह वन पास वाला प्रैक्टिस सेट्स लेना है जो कि आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। ठीक है, तो आपको यह प्रैक्टिस सेट लेना है वन पास वाला जो कि आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि which of the following celestial bodies contains abundant quantities of helium 3 a potential source of energy. ठीक है, यानी व्हाट कहने का मतलब कि आपका निम्नलिखित में से किस खगोलीय पिंड में प्रचुर मात्रा में हीलियम 3 ऊर्जा का एक संभावित स्रोत होता है। ठीक है, तो किस आपके कह सकते हैं सेलेस्टियल बॉडीज में, तो ये आपका होता है आपका मून में, किसमें, चंद्रमा में आपका जो होता है वो सबसे ज़्यादा हीलियम 3 क्वांटिटी उसमें प्रेजेंट होता है। ठीक है, हीलियम 3 का एबंडेंट क्वांटिटी उसमें प्रेजेंट होता है जो कि एक बहुत बड़ा पोटेंशियल सोर्स है, कह सकते हैं कि बहुत बड़ा सोर्स है एनर्जी का। तो आंसर क्या होता है, option number 2 is the correct answer. Next आपका है number third question. Number third question में लिखा जा रहा है, और नंबर थर्ड क्वेश्चन में क्या लिखा जा रहा है कि smog is a combination of. ठीक है, स्मॉग एक संयोजन है। स्मॉग जो है वो किसका कॉम्बिनेशन है, तो स्मॉग जो होता है वो स्मॉग प्लस फॉग, यानी कहने मतलब धुआं प्लस कोहरा का क्या होता है, कॉम्बिनेशन होता है। तो इसका आंसर हो जाता है option number 4 is the right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट है आपका नंबर फोर्थ क्वेश्चन। नंबर फोर्थ में लिखा जा रहा है कि which of the following circuit element is used to block DC in an electronic circuit. यानी इनमें से कौन से एलिमेंट का, यानी इनमें से कौन सा सर्किट एलिमेंट का हम यूज करते हैं डायरेक्ट करंट को क्या करने के लिए, ब्लॉक करने के लिए। ठीक है, अपने सर्किट में डायरेक्ट करंट यानी डीसी को ब्लॉक करने के लिए। ठीक है, तो बताइए। ठीक है, तो हम जो डीसी को ब्लॉक करने के लिए अपने इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में जिस एलिमेंट का यूज करते हैं उसे हम कहते हैं कैपेसिटर। क्या कहते हैं, कैपेसिटर। यानी इसका आंसर होता है ऑप्शन नंबर 2 यानी धारिता। ठीक है, कैपेसिटेंस, और इसे हम कैपेसिटर के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, कैपेसिटर याद रखिएगा, कैपेसिटेंस को ही हम कैपेसिटर भी लिखते हैं, सो कंफ्यूज नहीं होना है। CAPACITOR।
कैपेसिटर, और इस कैपेसिटर को हम कंडेंसर के नाम से भी जानते हैं, CONDENSER, ठीक है, कंडेंसर। आपको बता दें कि ये जो कैपेसिटर और क्या हमारा जो कंडेंसर होता है ये हमारा क्या होता है, चार्ज स्टोरिंग भी कह सकते हैं एलिमेंट होता है, यानी इसमें क्या होता है हमारा चार्ज स्टोर भी रहता है, या फिर लिख सकते हैं यहाँ पे स्टोर एनर्जी, ठीक है, क्या कहता है ये एनर्जी को भी स्टोर करता है। तो ये एक ऐसा एलिमेंट होता है जो कि हमारा, जिसे कि हम यूज करते हैं डायरेक्ट करंट को ब्लॉक करने के लिए, डायरेक्ट करंट को यानी फ्लो नहीं होने के लिए, यानी इसको हम यूज करते हैं ऐसा जगह पे जहाँ पे हमारा डायरेक्ट करंट फ्लो नहीं होगा, और लेकिन जब अल्टरनेटिंग करंट पास होगा यानी एसी जब पास होगा तो वो क्या करेगा, उससे फ्लो करवा देगा। तो आंसर होता है ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट आपका है नंबर 5 क्वेश्चन। नंबर 5 में लिखा जा रहा है कि spectacles used for viewing 3D film has, ठीक है, यानी जब 3D film हम देखने जाते हैं तो जिस स्पेक्टिकल्स यानी जिस चश्मे का यूज करते हैं वो चश्मा कौन सा होता है, तो वो होता है आपका पोलरॉइड्स। क्या होते हैं, पोलरॉइड्स होते हैं। क्या होते हैं आपका पोलेरॉइड्स, ठीक है। ये आपका 3D illusion को देखने में काम आता है, यानी 3D pictures को देखने में काम आता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है नंबर 6 क्वेश्चन। नंबर 6 क्वेश्चन में क्या लिखा जा रहा है उसे पढ़िए। यहाँ पे लिखा जा रहा है कि a boy sitting in open car, एक बॉय जो है वो खुले कार में बैठा हुआ है, moving with a constant speed, जो कि कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है, throw a ball straight up into the air, वो क्या कर रहा है, एक बॉल को ऊपर की तरफ फेंकता है। तो कहा जाता है, आपसे पूछा जा रहा है कि the ball falls, यानी जो बॉल होगा वो कहाँ गिरेगा, बिहाइंड हिम यानी उसके पीछे गिरेगा, इन फ्रंट ऑफ हिम यानी उसके आगे गिरेगा, इन his hand वो उसके हाथ में गिरेगा, बाय his sides यानी क्या होगा उसकी तरफ गिरेगा, ठीक है। तो जब भी याद रखिएगा कि जब हम क्या करते हैं, जब भी कोई बॉय अगर अंदर बैठा रहता है और वो जो हमारा कार है वो क्या होगा, कांस्टेंट वेलोसिटी जाता रहेगा, और वो क्या यदि वो बॉल को अगर ऊपर फेंकेगा, क्या होगा, यदि वो बॉल ऊपर फेंकेगा तो स्वाभाविक से बात है कि इनर्शिया के प्रॉपर्टीज़ के अनुसार कोई भी वस्तु जिस स्टेट में रहता है वो उसी स्टेट में रहना चाहेगा, यानी बॉडी जब बॉल को वो ऊपर फेंकेगा तो वो बॉल जो होगा वो आपके कार की गति से मूव करेगा, कार की गति से मूव करेगा, यानी वो कार की जो वेलोसिटी होगा वो उससे मूव करना चाहेगा। तो ठीक है, उससे तो वो मूव करेगा, लेकिन ज़्यादा देर तक तो मूव नहीं कर सकता, ज़्यादा देर तक वो तो मूव नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि उसके पास एयर रेसिस्टेंस या फिर कह सकते हैं ग्रेविटी का फोर्स भी नीचे लगता रहेगा, ठीक है। तो इस ग्रेविटी फोर्स लगने के कारण क्या होगा, वो कुछ देर तक तो कार के साथ मूव करेगा ही करेगा, लेकिन कुछ देर के बाद कार आपका आगे निकल जाएगा और वो क्या होगा, पीछे गिर जाएगा। क्या होगा, वो आपके पीछे गिर जाएगा, ठीक है। तो कहाँ पे बॉल हमारा फॉल करेगा, तो वो बॉल हमारा फॉल करेगा बिहाइंड हिम यानी उनके पीछे, यानी उस लड़के के पीछे, ठीक है। तो option number 1 is the correct answer. Next आपका है number 7 question. Number 7 question में लिखा जा रहा है the process involve in making soap is, ठीक है, सोप के बनाने की जो प्रक्रिया होती है उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे हम सोपोनिफिकेशन के नाम से जानते हैं। Option number 1 is the correct answer, ठीक है। क्या है, 1 is the correct answer, ठीक है। आपको बता दें कि सोप किससे बनते हैं, तो यूजुअली सोप जो होते हैं आपके कॉस्टिक सोडा से बनते हैं, यानी NaOH से बनते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होता है, सोप बनने की प्रोसेस को हम सोपोनिफिकेशन के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट आपका है number 8 question. Number 8 question में कहा जा रहा है कि a kilowatt hour is unit of, kilowatt hour किसका यूनिट होता है, तो किलो वाट आवर जो होता है वो आपके एनर्जी का यूनिट होता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number 1 is the right answer.
1 किलो वाट आवर को हम 1 यूनिट के नाम से भी जानते हैं। और आपको बता दें कि 1 किलो वाट आवर जो होता है इसे हम कमर्शियल यूनिट के नाम से भी जानते हैं, कमर्शियल, COMMERCIAL, ठीक है। स्पेलिंग एक बार चेक कर लीजिएगा, कमर्शियल यूनिट के नाम से भी हम इसे जानते हैं, ठीक है। तो 1 kilowatt hour is the commercial unit of electricity, जो कि आपका जो बिल आता है वो यूनिट पे आता है, तो वो यूनिट होता है, वो एक यूनिट का मतलब 1 किलो वाट आवर होता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका है number 9 question. Number 9 question में लिखा जा रहा है कि the hair of shaving brush clings together when remove from water due to, ठीक है। जो सेविंग ब्रश का जो एयर होता है, जो सेविंग ब्रश का जो कह सकते हैं कि हेयर होता है, यानी एयर नहीं हेयर, हेयर करने का मतलब जैसे सेविंग ब्रश आपने देखा होगा इस प्रकार से होता है, इस प्रकार से होता है ना, इस प्रकार से होता है, ठीक है। इसमें ऐसे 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 निकला रहता है, ऐसे ऐसे निकला होता है, ठीक है। यदि हम क्या करते हैं इसको हम अगर ब्रशिंग करने के बाद, यानी hair of shaving brush clings together when remove from water, यदि हम इसको क्या करते हैं किसी पानी में अगर ड्रॉप करते हैं, यानी इसे किसी पानी में अगर डुबाते हैं, तो ये हमारा कुछ देर के बाद जब हम इसको बाहर जब निकालेंगे, डुबाने के जब बाहर निकालेंगे तो वो कैसा दिखेगा हमें, तो वो आपका ऐसा दिखता होगा, ठीक है, ऐसा कोनी करके, ठीक से नहीं बन पा रहा है हमसे, चलिए ऐसा दिखता होगा, ठीक है, ऐसा दिखता होगा। या फिर आप देखे होंगे कि जब आप किसी भी शॉप पे कहेंगे, बार्बर के शॉप पे, तो वहाँ पे आपको जब आपका दाढ़ी बनाया होगा, यानी दाढ़ी जब सेव किया होगा, यानी बियर्ड जब सेव किया होगा आपको, तो वहाँ पे क्या होगा, जब उसको सेव करने के बाद उसको पानी में डुबा के जब निकालेगा तो वो इसी प्रकार का वो आपको दिखेगा, ठीक है। तो ऐसा क्यों हो जाता है, यानी ये वो जो है वो यही शेप क्यों ले लेता है, ठीक है, स्क्वायर शेप क्यों नहीं लेता है या फिर दूसरा कोई शेप क्यों नहीं ले लेता है, ठीक है। तो वो जो ऐसा शेप लेता है क्यों लेता है, ड्यू टू सरफेस टेंशन के कारण। सरफेस टेंशन क्या होता है, सतह तनाव के कारण, यानी पृष्ठ तनाव के कारण। ऐसा क्यों होता है, आपने पढ़ा होगा कि सरफेस टेंशन क्या होता है, ये एक प्रॉपर्टीज़ होता है जिससे कि क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी वस्तु जो होता है, व्यक्ति नहीं, कोई भी वस्तु जो होता है वो मिनिमम सरफेस एरिया एक्वायर करना चाहता है। तो ये जो आपका कह सकते हैं कि ये जो हमारा ब्रश होता है वो मिनिमम सरफेस एरिया जो होता है वो इस शेप को एक्वायर करके करता है। सो इस कारण से ये हमेशा इसी शेप में बन जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होता है, due to surface tension, option number 1 is the correct answer, ठीक है। क्यों होता है ऐसा, वो सरफेस टेंशन के कारण होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका है number 10th question. Number 10th question में लिखा जा रहा है कि in the process of magnetization of bar, ठीक है, बार के मैग्नेटाइजेशन के प्रोसेस के दौरान, यानी एक दंड के चुंबकत्व की प्रक्रिया में क्या होता है, तो एक आपके मैग्नेटाइजेशन प्रोसेस के दौरान क्या होता है बताइए, तो जो इंटायर बल्क ऑफ बार जो होता है वो आपका मैग्नेटाइज होता है, ठीक है। आपको ऑप्शंस पढ़ना था, यहाँ पे लिखा जा रहा है कि only surface of bar get magnetize या फिर only end of the bar get magnetize, यानी केवल आपका छड़ का सतह चुंबकीय होता है या फिर केवल छड़ का सिरे चुंबकीय होता है। तो इसका आंसर होता है आपका पूरा कह सकते हैं कि बार का पूरा बल्क, यानी पूरा जो इंटायर उसका जो सरफेस एरिया होगा वो सारे जो होते हैं वो चुंबकित हो जाते हैं, यानी सारे मैग्नेटाइज हो जाते हैं। तो इसका आंसर होता है option number 1 is the right answer, ठीक है। तो इस तरीके से क्या करते हैं, इन सभी क्वेश्चंस को बनाते हैं और इन सभी क्वेश्चंस को आपको अच्छे से एक बार दो बार पढ़ना है, याद रखना है। पीडीएफ के रिगार्डिंग बैचेस को ज्वाइन करना है ताकि आपको एग्जामिनेशन से पहले पीडीएफ पढ़ने का मौका मिल सके, ठीक है। क्योंकि दोबारा आपको वीडियोस देखना उस समय पॉसिबल नहीं रह जाएगा, ठीक है, क्योंकि उस समय तक बहुत सारे बल्क में आपके वीडियोज़ हो जाएंगे। फिर प्रीवियस ईयर के वीडियोज़ भी हैं, वो भी आपको हेल्प करेंगे, क्योंकि वहाँ पे 42 प्रैक्टिस सेट्स है, तो 42 प्रैक्टिस सेट्स इंटू 10 करते हैं तो 420 क्वेश्चन आपके वहीं हो जाते हैं, ठीक है। तो ये सब आपको बेनिफिट मिलता है। तो थोड़ा सा आपको ध्यान से पढ़ना है और अच्छे से सीखना है, ठीक है। तो चलिए रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।